Hello friends, welcome to Nerdy Learners. ये जो हमारी evs की सीरीज चल रही है उसका चैप्टर 4 है shelter part 2। This video is brought to you by Nerdy Learners. तो हमने पिछली वीडियो में पढ़ लिया था कि हमारे जो Shelter होता है वो क्या होता है, Shelter के कितने टाइप होते हैं, उसके फिजिकल स्ट्रक्चर के ऊपर, उसके क्रिएशन के ऊपर हम लोगों ने देख लेते हैं कितने टाइप होते हैं। फिर हमने पढ़ा था कि बर्ड्स का जो Shelter होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट एनिमल्स के Shelter के बारे में भी हमने पढ़ लिया था। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ह्यूमन Shelter के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं फिर हम। सो ह्यूमन Shelter क्या होते हैं ये देख लेते हैं। Habitats in the place where human lives. The habitat of human shelter is known as house. तो जो हैबिटेट मतलब क्या होता है कि जहाँ पे रहता है कोई, कोई भी लिविंग बीइंग रहने लगता है उसका हैबिटेट बोलते हैं। तो जहाँ पे ह्यूमंस रहते हैं, और इसमें बोला गया कि जहाँ पे ह्यूमन रहते हैं उसको ही क्या बोलते हैं, हैबिटेट बोलते हैं। और जो हैबिट, जो ह्यूमन Shelter होते हैं उनको क्या बोलते हैं, हाउसेस बोलते हैं हम लोग। जो ह्यूमन Shelter होते हैं उनको क्या बोलते हैं, हाउस बोलते हैं। और जो हाउस होते हैं वे दो टू टाइप के होते हैं, एक तो होता है कच्चा हाउस और एक होता है पक्का हाउस। तो इन इंग्लिश में भी इनको यही बोला जाएगा, हिंदी में भी यही बोला जाएगा। तो कच्चा हाउस जैसे नाम से ही पता चल रहा है, it made up of wood, mud, straw etcetera, और इसका एग्जाम्पल होगा हट। तो जो कच्चा मकान होता है वो लकड़ियों से बना हुआ होता है, मड से बना हुआ होता है। तो ये सब चीज़ लगी हुई होती है कच्चे मकान में। और इसका एक एग्जाम्पल होता है हट, जैसे झोपड़ी बोलते हैं जिसको हम, वो एक कच्चा मकान का एग्जाम्पल है, ठीक है। और अब देख लेते हैं पक्का मकान किसको बोलते हैं। It made up of concrete, bricks, iron, iron, wood etcetera. Examples are flat, bungalow etcetera. तो जो पक्का मकान होता है वो कंक्रीट से बना होता है, ईंट लगी होती है उसमें, आयरन रोड रहती है, जो आयरन सरिया डालते हैं हम, आयरन और लकड़ियों से भी बनते हैं, जैसे गेट हो गए, विंडोज हो गई। तो ये कुछ पक्का मकान हो गए। जो कच्चा मकान होते हैं वे ज़्यादातर बहुत ही, अभी तो ज़्यादा कम ही हो गए हैं अब कच्चे मकान, लेकिन जब कुछ टाइम पहले या पहले तो ज़्यादातर विलेज में ही मिलते थे कच्चे मकान। पक्का मकान और ज़्यादातर मिलते हैं शहरों में, सिटीज़ में, लेकिन अब विलेज में भी ज़्यादातर पक्के मकान ही मिलने लगे हैं। कच्चे मकान बहुत ही कम हो गए हैं वैसे ही देखा जाए तो। तो आगे चलते हैं अब हम। तो यहाँ पे बोला गया है कि specific house for specific area, मतलब कुछ स्पेसिफिक एरिया के लिए कुछ स्पेसिफिक हाउस बनाने पड़ते हैं, क्योंकि वहाँ का जो एनवायरनमेंट होता है वो अलग होता है, किसी अलग जगह का एनवायरनमेंट अलग होता है। तो उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, उस ह्यूमन की नीड के अकॉर्डिंग ही घर बनते हैं। तो वही इसमें देखेंगे हम कहाँ पे कौन से टाइप के घर बनते हैं। तो चलते हैं फिर। Specific area have specific climate.
और living condition on the basis of area human make its houses. ठीक है, तो वो जैसे मैंने भी बताया कि जो कुछ स्पेसिफिक एरिया होते हैं जहाँ पे कुछ स्पेसिफिक क्लाइमेट होता है, जैसे राजस्थान में गर्मी होती है, कश्मीर में ठंड होती है, फिर मेघालय में क्या होता है बारिश ज़्यादा पड़ती है। तो उन क्लाइमेट कंडीशन के अकॉर्डिंग ही ह्यूमन बीइंग अपना घर बनाता है ताकि उसका घर जल्दी से ख़राब ना हो या टूटे ना या बाढ़ में बहे ना। तो उन्हीं की कंडीशन के अकॉर्डिंग वो घर बनाता है जिससे उसको ठंड में ठंड ना लगे, गर्मी का थोड़ा गर्मी रहे, और जहाँ पे ज़्यादा गर्मी होती है वहाँ पे उसको थोड़ा ठंड, घर के अंदर आने पे थोड़ा ठंडा महसूस हो, तो उस कंडीशन के हिसाब से वो अपने घर बनाता है। तो पहला घर देख लेते हैं, फर्स्ट हाउस देख लेते हैं, house made up of mud. तो जो हाउस मड से बने हुए होते हैं, मिट्टी से बने हुए होते हैं मकान, वो देख लेते हैं। These house are made up of mud, fodder, bushes, wood, grasses etcetera. तो ये जो हाउस होते हैं मड के, जो मिट्टी के घर बने हुए होते हैं, ये किस किस से बनते हैं? इसमें सिर्फ मिट्टी नहीं लगती है, इसमें फोडर यूज़ होता है, बुशेस झाड़ियाँ यूज होती है, लकड़ियाँ यूज होती है, घास यूज होता है, तो इन सब के मेल से बनता है। So mud house, mud house are found in the area where there is extreme hot climate और इन द विलेज. तो इन्होंने बोला कि जो मड हाउस होते हैं वे ज़्यादातर कहाँ पे पाए जाते हैं, जहाँ पे एक्सट्रीमली हॉट क्लाइमेट होता है, क्योंकि जो मिट्टी का घर बना हुआ होता है तो मिट्टी से क्या होता है कि जो अंदर होते हैं तो बाहर की जो धूप होती है वो उसको रोक, मिट्टी उसे रोक लेती है, और जो अंदर रहते हैं उसका क्लाइमेट थोड़ा ठंडा रहता है बाहर के मुकाबले, उसका अंदर का टेम्परेचर थोड़ा डाउन रहता है, जिससे गर्मी कम लगती है घर के अंदर में। बाहर चाहे कितनी भी एक्सट्रीमली हॉट होती रहे, घर के अंदर में थोड़ी गर्मी कम लगेगी। इसलिए राजस्थान में वे ये इस टाइप के घर बनाए जाते हैं। जैसे देखिए आगे पढ़ते हैं हम, mud houses are usually found in a village of Rajasthan. जैसे अभी बताया मैंने, ये राजस्थान के गांव में मिलते हैं, क्योंकि राजस्थान जैसे पता ही आपको एक हॉट क्लाइमेट एरिया है जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो वहाँ पे इस तरह के घर पाए जाते हैं। ठीक है, और जो मड हाउस होते हैं उनको क्या करते हैं कि उनको काउ डंग से पेंट कर देते हैं, और उनको काउ डंग से बाहर से पेंट कर देते हैं, जैसे आप सभी को पता ही होगा, देखा भी होगा आपने। तो वे करते क्यों है, क्योंकि जो इंसेक्ट होते हैं ना, तो उसकी उससे फिर क्या होता है कि इंसेक्ट दूर चले जाते हैं, या वो घर के अंदर में इंसेक्ट, खतरनाक इंसेक्ट जो होते हैं तो वे घुसते नहीं है घर के अंदर में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको सीटेट में पूछा गया है। ठीक है, तो अब आगे चलते हैं फिर हम। House is made up of wood and bamboo tree. तो जो हाउस वुड और बैम्बू ट्री से बने होते हैं उनके बारे में देख लेते हैं हम। Bamboo and wood houses are found in the area heavy rain.
And generally made up of bamboo and wood. तो इन क्या बोला है, जो बैम्बू और वुड से बने हुए ट्री होते हैं वे कहाँ पे पाए जाते हैं, जहाँ पे हैवी रेनफॉल होता है, ज़्यादातर बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल होता है वहाँ पे पाए जाते हैं। और ये किस किस से बनते हैं, बैम्बू से बनते हैं, बाँस से बनते हैं और वुड लकड़ी, दूसरी लकड़ी यूज़ होती है इसमें। तो ये बनते किस तरह से, these house are ten to twelve feet above the ground. तो ये घर से क्या होते हैं, मान के चलिए ग्राउंड है तो यहाँ से टेन टू ट्वेल्व फीट ऊपर रहेंगे ये, so so that they can be protected from the flood, ताकि ये फ्लड से बच जाए। जब पानी आएगा, जैसे मान के फ्लड आ रही है तो वो यहाँ से बह के चली जाएगी, तो उनके घर को ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, ठीक है, घर को नुकसान नहीं होगा। तो these houses are found in Assam and north east areas. तो ये कहाँ पे मिलते हैं, असम में मिलते हैं और नॉर्थ ईस्ट एरिया में मिलते हैं। ये बहुत, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये एक बार क्वेश्चन, दो तीन बार ये क्वेश्चन पूछ चुके हैं सी टेट में। तो ये जो हाउस है बैम्बू और ट्री वाला हाउस, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉप पॉइंट है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, स्टोन हाउस के बारे में बात कर लेते हैं। Stone houses are made, sorry, stone houses are found in cold desert area like Ladakh. These houses are made up of stone having two floors. तो जो स्टोन हाउसेज होते हैं, पत्थर के घर होते हैं, वे कहाँ पे बनाए जाते हैं, कोल्ड डेजर्ट एरिया में बनाए जाते हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, जैसे लद्दाख हो गया। जैसे मड हाउस गर्मियों वाले क्लाइमेट में बनाए जाते हैं, वैसे ही स्टोन जो होता है वो गर्मी को ऑब्जर्व करता है और फिर वहाँ से ही बहुत देर तक का वो जो गर्म रहता है, आप सभी को पता ही होगा। इसीलिए जो स्टोन है वो वे स्टोन के घर बनाए जाते हैं, क्योंकि जब सूरज की किरणें स्टोन पे पड़ेगी तो वो उन किरणों को क्या, उस गर्मी को ऑब्जर्व कर लेगा और देर तक का ठंड गर्म रहेगा, जिससे जो घर के अंदर रहते हैं लोग उनको भी गर्मी मिलती रहेगी। तो ऐसे घर कोल्ड डेजर्ट में बनाए जाते हैं, जैसे लद्दाख में। So these houses are made up of stone having two floor. तो ये घर हैं, ये स्टोन से बनते हैं और इनके दो फ्लोर होते हैं। So these floor are coated with the mud and lime thick layer. तो वही बोला है, ये जो घर होते हैं इनको कोटेड, जब घर बना देते हैं तो इनको कोट करते हैं, मतलब आगे लीपते हैं, वो मड से लीपे जाता है, मिट्टी से लीपते हैं, ठीक है। The wood are use in making floors, और जो वुड है वो फ्लोर, फ्लोर को बनाने में यूज़ किया जाता है, सीलिंग को बनाने, छत बनाने में यूज़ किया जाता है इस तरह के घरों में। और जो ग्राउंड फ्लोर होता है इस तरह के घरों का, उसमें क्या होता है, विंडो नहीं होती है कोई भी, ये याद रखने वाली बात है, उसमें कोई विंडो नहीं होती। स्टोन हाउसेज में ग्राउंड फ्लोर पे कोई विंडो नहीं होती है, और जो लोग होते हैं वे फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं। और जब बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ने लग जाती है तो वे जो फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं लोग, वो ग्राउंड फ्लोर पे आ जाते हैं, और जिससे उनको ठंड थोड़ी कम लगती है, क्योंकि वहाँ पे कोई विंडो नहीं होती है तो हवा पार नहीं होती है।
और वेजिटेबल्स और फ्रूट को ड्राई करने के लिए वे रूफ पे रखते हैं। ये भी एक इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये एक बार पूछा जा चुका है, तो इसको अच्छे से याद रखना है। स्टोन हाउसेज में इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या थी कि ये कोल्ड डेजर्ट में बनते हैं, लद्दाख में बनाए जाते हैं। इसमें दो फ्लोर के घर होते हैं, फर्स्ट फ्लोर में विंडो नहीं होती है, सेकंड फ्लोर में लोग रहते हैं, सॉरी ग्राउंड फ्लोर पे, ग्राउंड फ्लोर पे विंडो नहीं होते हैं। फर्स्ट फ्लोर पे जो लोग रहते हैं वे जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो ग्राउंड, उस ग्राउंड फ्लोर पे आ जाते हैं। और जो इनका फ्लोर और सीलिंग होते हैं वो लकड़ियों से बनाते हैं और वेजिटेबल फ्रूट को छतों पे सुखाते हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब हम अब बात कर लेते हैं houses made of stone and wood. Again वही आ गया कि कुछ हाउसेज होते हैं जो स्टोन और वुड से बनते हैं। फिर देख लेते हैं, these houses are found in hilly areas, ये हिल एरिया में पाए जाते हैं। These houses are made up of brick, stone and wood. तो ये हाउस ईंटों से, पत्थरों से और लकड़ियों से बनते हैं। These roof are slopy and made up of wood. तो इनकी रूफ जो होती है वो स्लोपी होती है। स्लोपी का मतलब कैसी होगी, जैसे मान के चलिए घर है, जैसे हम बचपन में बनाते थे, इस तरह से स्लोपी होगी उनकी छतें। घर ऐसा नहीं होता है, घर ये झोपड़ी में नहीं होता है घर, बट छत उनकी इस तरह से होती है स्लोपी। ठीक है। These houses are found in Srinagar, Manali and other area of Kashmir valley. तो ये घर कहाँ पे पाए जाते हैं? ज़्यादातर श्रीनगर में, मनाली में या फिर कश्मीर वैली में पाए जाते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं हाउस बोट्स की। House boat is found in a water and can be made up of wood. तो हाउस बोट होती है जो वो कहाँ पे पानी में मिलती है और किससे बनी हुई होती है? लकड़ियों से बनी हुई होती है। These house boat found in Kashmir and Kerala. और ये हाउस बोट होती है ये ज़्यादातर कहाँ पे मिलती है? कश्मीर में और केरल में पाई जाती हैं। A boat, a beautiful wooden carving found in the boat known as Katamband. तो एक जो बोट बनी होती है जिस लकड़ी की, उस पर कार्विंग कार्विंग की जाती है, मतलब उस सजाया जाता है लकड़ी को, तो उसको क्या बोलते हैं? कटम बैंड बोलते हैं। और जो ये हाउस होते हैं, बोट हाउस होते हैं, ये 80 फीट से 80 फीट जितने लंबे हो सकते हैं और 8 से 9 फीट चौड़े हो सकते हैं। ठीक है, तो बस ये याद रखना, ये कटम बैंड याद रखना कि जो वुडन कार्विंग होती है वो बोट में, वो उसको क्या कहते हैं? कटम बैंड कहते हैं। ठीक है, हाई हाई राइज बिल्डिंग्स, कुछ दूसरे घर है जो ये इंपॉर्टेंट नहीं है पर फिर भी एक बार देख लीजिए। High rising building, high rise building मतलब जो ऊंची ऊंची इमारतें होती है। High rise building are found in big और मेट्रो सिटीज, ये मेट्रो सिटीज़ में पाई जाती है और ये वही है, ब्रिक से बनती है, सीमेंट से बनती है, आयरन से बनती है, स्टील से बनती है। ठीक है, अब डोंगा के बारे में बात कर लेते हैं। Donga are the houses present on the boat are found in Dal lake of Kashmir. तो जो डोंगा होती है वो उसके जैसी होती है जैसे हाउस बोट होती है, बट ये कहाँ पे पाई जाती है? डक, डल लेक में पाई जाती है कश्मीर की, ठीक है। अब टेंट हाउस के बारे में बात कर लेते हैं। जो टेंट हाउस होता है वो किससे बनता है? प्लास्टिक से बनता है और या फिर क्लोथ से बनता है। ये जनरली कौन यूज़ करता है? माउंटेनियर्स यूज़ करते हैं, जो पहाड़ों पे चढ़ते हैं, जैसे के टू पे चढ़ रहा हो कोई, एवरेस्ट पे चढ़ता है ना, जो लोग माउंटेनियर्स होते हैं वे लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं इसको, ठीक है। एक टेंट हाउस के बारे में ये एक चंगप्पा एक ट्राइब है जो लद्दाख में रहती है, वो उन इन टेंट हाउस को ज़्यादातर यूज़ करती है रहने के लिए। वो क्या करती है कि याक हाउस से इन टेंट हाउस को सीलती है, याक हेयर जो होता है याक के बाल से सीलती है। और ये कोनी कोन शेप का होता है, ये अभी बताता हूँ कैसे ड्रॉ करके। ये कुछ इस तरह की शेप का होता है, कुछ कुछ इस तरह की शेप का होता है, हाँ कौन शेप का होता है। और इसको क्या बोलते हैं? रेबो बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, रेबो याद रखना। जो चंगप्पा ट्राइब होता है जिनका घर होता है उसको क्या बोलते हैं? रेबो बोलते हैं। अब देख लेते हैं igloo. These houses are found in very cold region and it made up of ice sheet. तो ये बहुत ही ज़्यादा कोल्ड रीजन में पाए जाते हैं और ये आइस शीट से बने होते हैं, बर्फ़ से ही बने हुए होते हैं। These houses are oval in shape and very small entry gate. ये ऐसे गोल आकार का होता है इनका, और जो इनका एंट्री गेट होता है वो बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। और जो इनकी जो वो होती है, जो बने हुए होते हैं, ये आइस शीट से बने हुए होते हैं। अब ठंड में जब आइस शीट जो होती है वो उसके बीच में जो हवा होती है, मतलब जो एयर प्रेजेंट रहती है आइस शीट में, तो वो क्या करती है कि अंदर की जो गर्मी होती है उसको बाहर नहीं निकलने देती, अंदर की गर्मी को बाहर नहीं निकलने देती, जिससे अंदर की में गर्मी बनी रहती है और जो बाहर ठंडी होती है उसका कुछ असर नहीं होता है अंदर की गर्मी में, ठीक है। तो आगे चलते हैं अब हम, अब कॉन्सेप्ट चेक कर लेते हैं। कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है जो पिछले साल में, जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं। अब बात कर इनकी देख लेते हैं एक बार। The structure of houses in rural area is linked to the climate condition in which they build. There is a village houses have following feature. ठीक है, कुछ ऐसे फीचर है, एक गांव में एक हाउसेज बने हैं और उनके उस घर के कुछ इस तरह के फीचर है। हमें ये बताना है इन फीचर को देख के कि वो विलेज किस, वो घर किस विलेज में बना हुआ होगा, ठीक है। तो houses are made on strong bamboo pillars, bamboo pillars पे बने हुए होते हैं ये। सेकंड है inside houses are made up of wood, जो घर के अंदर होता है वो वुड से बना हुआ होता है। Houses are almost three metre to three point five metre above the ground, ये तीन से तीन, तीन मीटर से साढ़े तीन मीटर की ऊंचाई पे होते हैं ग्राउंड से। और लास्ट पॉइंट है roof are made up of slope, और जो रूफ होती है वो स्लोप ही होती है।
If in this village it is if in this village it is rains heavy the village should be part of, और यहाँ पे हैवी रेन होती है तो ये विलेज कहाँ पे होगा? तो ऑब्वियसली आसाम में होगा। अभी हमने पढ़ा था कि आसाम में ही ऐसे घर होते हैं जो बम्बू पे बन, बैम्बू ट्री पे बनते हैं और ग्राउंड से तीन से पाँच मीटर, तीन से साढ़े तीन मीटर के ऊपर रहते हैं, तो हैवी रेन होती है। ये सब हमने आसाम वाले विलेज में ही पढ़ा था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following characteristic of the house. पहली जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है कि ground floor without the window. Second है कि slanting wooden roof made up made up of tree trunk, जो रूफ होती है वो ट्री ट्रंक से बनती है। थर्ड वन है house made up of almost ten to twelve feet above the ground on stone pillars, की जो घर होते हैं वे टेन टू ट्वेल्व फीट ऊपर रहते हैं ग्राउंड से और स्टोन पिलर पे बने होते हैं, पत्थरों के पिलर पे बने हुए होते हैं। फोर्थ पॉइंट है कि thick wall made of stone mud and lime. जो थिक वॉल होती है वो क्या होती है कि स्टोन से बनी हुई होती है, मड से बनी हुई होती है और लाइम से। और जो फिफ्थ वन है वुडन फ्लोर होते हैं। तो which of the above characteristic can be found in the houses of Leh Ladakh. तो जो लेह लद्दाख में कौन से घर की कैरेक्टरिस्टिक मिलेगी इन इनमें से लेह लद्दाख में बने घरों की, तो वो देख लेते हैं हम। हमने पहले ही पढ़ा था ग्राउंड फ्लोर में कोई वो नहीं रहती है, क्या बोलते हैं, विंडो नहीं रहती है, तो ये ठीक है। Slanting wooden roof made up of tree trunk, ऐसा तो कुछ हमने पढ़ा नहीं था लद्दाख वाले इसमें, और ये भी नहीं पढ़ा था हमने लद्दाख में। और thick wall made up of ये पढ़ा था और ये भी पढ़ा था वुडन फ्लोर, तो इसका आंसर थर्ड वन है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पे बोला है कि read the following paragraph write by student with his house in a village. तो एक पैराग्राफ दिया हुआ है, एक स्टूडेंट ने लिखा है ये उसके विलेज के बारे में, उसके विलेज में जैसे घर होते हैं उनके बारे में। ठीक है, तो पहला है I have come from a village it rainy heavy, it rains heavy at our place, hence our house are made up of ten to twelve feet above the ground, they are made up of bamboo pillars, the inner side of our house are also made up of wood. तो इन सब कीवर्ड से हमें पता चल रहा है कि वो कौन से विलेज के बारे में बात कर रहा है। Village must be in Assam, अभी हमने पीछे वाले क्वेश्चन में भी देखा था ये। आगे चलते हैं। In a rural area cow dung is use to coat the floor and wall of the huts. तो बोला है कि रूरल एरिया में जो काउ डंक होता है, गाय का गोबर होता है, उसको यूज़ करते हैं घर के फ्लोर को कोट करने के लिए और वॉल को यूज़, वॉल को पेंट करने के लिए। तो वो क्यों करते हैं? तो give a natural colour to the floor, keep the insect away, make them smooth and clean, make them rough to increase friction. तो अभी हमने पढ़ा ही था, सेकंड वन सही आंसर है कि इंसेक्ट को दूर भगाता है। So thank you for more video, subscribe, like and share. और ये हमारा फेसबुक पेज है, इसका जो इसका पे पीडीएफ होगा वो मैं इसी फेसबुक पेज पर डालूँगा, इसको आप लाइक कर सकते हैं। Thank you.